कल्पना कीजिए, अगर धर्ती से ऑक्सीजन केवल एक सेकंड के लिए गायब हो जाये तो क्या होगा? एक सेकंड बहुत छोटा समय लगता है, लेकिन इसके नतीजे आपकी सोच से कहीं ज्यादा गंभीर हो सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर ऑक्सीजन एक सेकंड के लिए गायब हो जाये तो क्या होगा? शायद आपको एक पल के लिए अपनी सांस रोकनी पड़ेगी। ओनक्सीजन जीवन के लिए जरूरी है, यह सिर्फ हमारी सांसों में ही नहीं, बलकि पानी, H2O का भी हिस्सा है और जीवन को बनाए रखने वाली कई रासायनिक क्रियाओं और प्राकृतिक प्रक्रियाओं पर निर्भर करता है। हमारे वायू मंडल का लगभग 21 प्रतिशत ऑक्सीजन से बना है और यह दहन, श्वसन और पदार्थों की सनरचना के लिए बेहत जरूरी है। अब कलपना कीजिए कि एक सेकंड के लिए प्रित्वी से हर ऑक्सीजन अणू अचानक गायब हो जाए। क्या होगा? सबसे पहले आपको लगेगा कि हम अचानक वैक्यूम में आ गए हैं। चोट हो सकती है। सौभाग्य से यह सिर्फ एक सेकंड का समय होगा इसलिए हम इस दबाव परिवर्तन से बच सकते हैं लेकिन बिना नुकसान के नहीं। आउक्सीजन के बिना दहन पूरी तरह रुख जाएगा। प्रिथवी की हर आग बुझ जाएगी और आंतरिक दहन इंजनों वाली गाडियां चलना बंद कर देंगी। इसके साथ ही बिजली भी कुछ बल के लिए जपक सकती है क्योंकि आउक्सीजन की कमी से कुछ रासाइनिक क्रियाएं बाधित हो जाएगी। हालांकि सूरज बुझने वाला नहीं है क्योंकि उसका उर्जा सुरोत दहन नहीं बलकि नुकलियर फ्यूजन है। लेकिन आपकी गैस स्टोव में जल रही आग और इंजन के अंदर जल रही आग तुरंत बुझ जाएगी। लेकिन असर यहीं खत्म नहीं होते। याद रखें, पानी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना है। अगर ऑक्सीजन एक सेकंड के लिए गायब हो जाए, तो धर्ती पर मौझूद सारा पानी हाइड्रोजन गैस में बदल जाएगा। महासागर, नदियां और जीलें अंतरिक्ष में वाश्पित हो जाएगी और जीवन समाप्त हो जाएगा। यह बस एक सेकंड के लिए होगा, लेकिन इसके परिणाम विनाशकारी होंगे। ऑक्सीजन के बिना, ज्यादातर इमारतों और सनरचनाओं को बनाने वाले पदार्थों के अनू भी एक दूसरे से बंधे नहीं रह पाएंगे। उदाहरण के लिए कंक्रीट की सनरचना ऑक्सीजन के रासायनिक बंधनों पर निर्भर करती है। गगन चुम्भी इमारतें, पुल और यहां तक की आपका घर भी ढहा जाएगा क्यूंकि वे अब अपनी सनरचना को संभाल नहीं पाएंगे। और एक और डरावनी बात, बिना ऑक्सीजन के हमें ओजोन परत का सनरचन नहीं मिलेगा, जो हमें सूरज की अल्ट्रा वाइलेट किरणों से बचाती है। उस एक सेकंड के लिए प्रिथवी पर खतरनाक पराबैंगनी विकिरण की बारिश होगी। हालांकि यह सिर्फ एक पल का होगा, लेकिन यह तवचा कैंसर और डियनेक शती का खतरा बढ़ा देगा। उस एक सेकंड में आपको सांस घुटने का समय नहीं मिलेगा क्योंकि आकसीजन खत्म होने में थोड़ा समय लगता है। लेकिन फिर भी आपको कुछ अजीब लगेगा। ऐसा लगेगा जैसे हवा अचानक आपके फेपड़ों से खीच ली गई हो और जब आकसीजन वापस आएगी तो आपको चक्कर या अस्थिर्ता महसूस हो सकती है। कल्प ना कीजिए एक सेकंड के भीतर आपके शरीर पर जैविक प्रभावों की एक रोलर कॉस्टर सवारी हो जाएगी। तो यह थी हमारी कहानी एक साधारन सवाल लेकिन इसके परिणाम बेहत गंभीर और डरावने हो सकते हैं। अगर आकसीजन एक सेकंड के लिए गायब हो जाए तो पूरी प्रित्वी एक तीवर विनाशकारी परिवर्तन से गुजरेगी। इमारतों के ढ़ाने से लेकर तवचा जलाने वाली पराबैंगनी किरणों तक हमारी दुनिया एक पल में बदल जाएगी। और यह बदलाव कताई सुखद नहीं होगा। अच्छी खबर आकसीजन कहीं नहीं जा रही है और हम आराम से सांस ले सकते हैं। फिलहाल के लिए। अगर आपको यह वीडियो शानदार लगी हो तो लाइक बटन दबाएं। अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अधिक साइन्स से जुड़ी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद और मिलते हैं अगली वीडियो में।